हालो प्रेड असलाम अलेकूम तो कैसे हैं आप साव आम शूर्टिक टाग भी होंगे फिट पाट भी होंगे तो वेल्कम बैग माई यूटीब चैनल सोभिय कीडिस यह देखिए मेरी रात की रोठी बज गई थी उसका मैं आज बेदरीन सा यूज करने वाली हूँ आप मुझ देखिए अगर आपके पास एक रोठी बची हो तो आप उसका भी बना सकते हैं दो बची हो तो उसका भी चार बची हो तो उसका भी फेकने से तो अच्छा है उसका नए तरीके से यूज किया जाए फिर उसके बाद मैंने एक ग्रैंडिंग जाल लिया है उसमें रोठी को टुकड़े को डाल दिया है डालने के बाद मैं इसको पीस लूँगी बहुत बारिक भी नहीं पीसना है ये देखिए पीसने के बाद इसको देखेंगे तो ये एक प्याली है एक पहली मेरे है ब्रूटी है आप या करेंगे आजिलाएंगे आज जलाने के बाद इसको भूल लेंगे मैने इसमें एक चमश क्षेवी भी डाली है आप चाहeled तो इसमें आपने हिशाब से कोई अब इनको भूल लेंगे हैं जैसे यह गोल्डेन ब्राउन होगी इसको निकाल लेंगे तो अब ही तक अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा मेरी डिस्क कैसी लगती है आपको मुझे कमेंट में बताना भी ना भूलिएगा आप बताइए ज़रूर कि आप बासी रोडी का क्या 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 करने वाले हैं यह देखिए यह अच्छे से गॉल्डेन हो गई है इसको हम निकाल लेते हैं अब इसको एक निकाल लिया है मैंने अब इसको एक निकतिक बाउल में डाल देंगे है रोटी का आपने क्या क्या बनाए मुझे जरूर पताना पताएगा ज़रूर यह देखिये मैंने इसमें एक कप सुजी डा लिये एक कप पितिवी चीनी जालिये चीनी को लिए और मिक्सर में पीस लिए सा मैं ने लाजिशी पॉरंड डाला आप बीच्चru है डाले आप शाहे को करें हाँ आप क्या करेंगे इनकोस کا करें अब क्या ठर तर छुट डालग से ऊप गयाने तिन सुजी देशिलिया हुआ हमारा बेटर кошाय तरीके से अब जितना मैंने सूजी ली थी एक कप उतनी मैंने ये देशी घी ली है इसको भी अच्छे से डाल देंगे उसके बाद मिला देंगे ये देखे थोड़ा सा मैंने काजू बताम लिया है आपके पास अगर कोई और भी ड्रैफूट हो तो आप उसको भी एड़ कर सकते हैं गरी का पुरादा भी डाल सकते हैं कि अब एक पाहिन यहाँ मैंने इसमें थोड़ा था यह दवकली ऑसके बाद मेरे थोड़ा-सा मैदल लिए्विस्पर लिए इसे हमारे कÁC को निकालने में बड़ी ही आसानी होगी आसानी से यह ब्तायर हो गया यह देख इन्स के हम प्लोटे देंगे इस घुला-जला-लम इस पर एक तवा रख दिया है वो जब तक गरम हो रहा है तब तक हमारा बैटेट यह देखिए थोड़ी देर रख दिया ताकि सूजी फूल जाए अच्छे से अगर सूजी फूलेगी नहीं तो कड़ी रहेगी अगर सूजी को थोड़ा सा टाइम देंगे फूलने के लिए त इससे हमारा बैतीन सा नास्ता बन के तयार होगा यह देखिए मैंने इनो लिया है पुरे एक पैकेट मैंने ले लिया है इसके बाद इस पे थोड़ा सा दूट डाल देंगे ताकि एक्ट्यू हो जाए अब इनको मिला लेंगे अब इसको बहुत तेजी के साथ नहीं मिलाना हलके हलके हाथ से इसको मिला लेंगे यह देखिए तुरंद यह जाक फेकने लगता है इनों मिलाने के बाद बैटर को बिलकुल भी रखना नहीं है तुरंद पैर में डालके तुरंद ही पकाना है यह देखिए हलके हलके हाथ से इसको हम चला लेंगे बस बहुत तेज नहीं चलाना है वरना ये बाद में अपना काम नहीं करता है के उसका असर खता हो जाता है यह बहुत ही तैयार हो गए अप इसको इसी taką मैं हमारा ये बेतीन सा टेश्टी सा नास्ता तयार हो जाएगा आप इसे क्या नाम देंगे मेरी बेटी इसे बासी रोटी का केक कही उसको बहुत ही अच्छा लगा बहुत ही पसंद आया मैंने सोचा मैं आपके साथ सेर करती हूँ ये देखिए पहरे से हमारा तवा गरम है इस प तयार है अब हम इसको निकाल लेते हैं नाइव से चारो तरफ से इसको जड़ा सा ये देखिए उभार लेंगे तांकि जो आसानी से निकल लाय था आगए आप बनाएंगेगेए न टेख निकल आएगा यह देखिए वाव लग रहा है ना कितना बेतिन सा जब आप बनाएंगे खाएंगे खिलाएंगे तो आप कोई नहीं जान पाएगा कि यह आपने इसको 20 रोड़ी से बनाया है तो कैसी लगे मेरी डिस बताएगा जरूर अला हाफ